नहीं हटेंगे, नहीं हटेंगे, टींस ओफ मिलने तक नहीं हटेंगे लेकिन आप इस हतियार से किसे बचाते हैं, इस से जरूरी और कुछ नहीं होता एक तो तेरे पास जमीन का पटा नहीं है, और नहीं राशन काड है, यहां तक की वोटर लिस्ट में नाम तक में इनके गार्थी क्या है इसमें, टेश को आजाद हुए पचास साल हो गए, लेकिन इनके पास एड्रिस प्रूफ तक नहीं है कौन सा कानून कहता है कि एक आदमी पर एक ही केस लगाओ, हर बकरे पे दो-दो केस ठोग दो जाहे कितने भी पीडितों हर एक को इनसाफ के लिए लड़ने का हक है और इस अदालत का फर्ज है कि वो उन्हें इनसाफ दिला है राजा करना मौसुकुटी और इडूटपन, ये तिनों हैबिचल ओफंडर्स हैं जो चोरिया हमने नहीं कि उसे कबूल है कैसे हिसाब कोट से जूट का है उस देवर उसने बेचे उसके अमरे पास एविडेंस है तीनों फरार हो गए उसके एविटनस भी है चोरों को ट्राइबल बताकर पॉलिटिक्स मत कीजिए मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं कोई गल्ती कर रहा हूं यह केस नहीं एक स्कैंडल है यह लोकल पुलीस के हाथों में होना ही नहीं चाहिए इस केस को सी बीआ को सौफ दीजी अरा सच क्या है पुलीस बतातो नहीं है इस सच के पीछे नजाने कितने जूट है हमें सी बीआ इंक्वाइरी चाहिए माइलोड्स यह केस तो दिन बादिन उलश्टा ही जा रहा है सीम तक पहुंचने से पले इस केस को बंग करना होगा वैसे भी गुनेगारों का साथ अकसर कई लोग दिया करते हैं सर बेगुनाहों का कौन देगा उन्हें हमी से उम्मीद है पल भर में चारों जोपणियों को जला दूना हाँ गणतंत्र को इस तेश में बचाने के लिए कभी कभी ताना शाही की सरूरत पड़ती है चंद्रों कानून तो अंधा है पर अगर आज ये कोट गूंगा भी हो गया तो मुश्किल हो जाएगी चंद्रों और दस दिन में कौन से राज खुल जाएंगे मैं चाहता हूँ उस मासू माधिवासी औरत को इंसाफ मिले कोर्ट इंसाफ नहीं करेगी तो मैं सडक पर उत्रूंगा सिर्फ कानून ही मेरा हथियार है दाट्स अल झाहता हूँ झाहता हूँ